नमस्कार दोस्तों हमारे YouTube चैनल HP Job Alert में आपका स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश पुलिस कॉंस्टेवल रिकॉर्मेंट 2021 के बारे में दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और बैल आइकन को दबा दीजे ताकि नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं हिमाचल पुलिस में कॉंस्टेवल के तेरस सो चौथिस वदों को भरने की मंजूरी दी गई है सिपाही बढ़ती में इस बार अभियर्थियों को गुजरना होगा इंटर्वियो की प्रक्रिया से दोस्तों इसमें नेम बफ फॉस्स कॉंस्टेवल मेल। कॉंस्टेवल ड्राइवर और कॉंस्टेवल जो फीमेल की पोस्त रहेगी तोर्टल वकेंसिसमें आपकी तेरस सो चौथिस रहेगी और सेलेक्शन प्रसेस्स रहेगा आपका फीजिकल और रिटन एANSमिनेशन उसके की बाद personality test रहेगा और 1334 में सारी post रहेंगी और Constable की 906 post रहेंगी Constable driver की 91 post रहेंगी और Constable female की 267 post रहेंगी दोस्तों age limit की बाद करें तो इसमें अलग-अलग आपको category में जो age limit रहेगी तो जर्नल केटेगेरी में आपको 18-23 साल रहेगी, SCST 18-25, OBC और गोरखाज 18-25, होमगार्ड जर्नल और OBC 20-28, और हाइट की बात करें तो जर्नल 5.6 इंच और फिमेल 5.2 इंच जर्नल, SCST 5.4 इंच मेल और फिमेल के लिए 5. पांच फूट, OBC के लिए 5.6 इंच, 5.2 इंच जर्नल 5.6 इंच, पांच फूट दो इंच जो है फिमेल की रहेगी, चेस्ट की बात करें तो जर्नल 31-32, और SCST 39-30, OBC 30-32, पे स्केल की बात करें इसमें तो, इसमें अब की 5910 से 20,200 तक, और ग्रेड पे आपको 1900 रुपए दिया जाएगा स्टार्टिंग सेलरी आपकी 7800 देश रहेंगी और उसके बाद आपका 10300 से 34800 और आपको ग्रेड पे जो 32 रुपए दिया जाएगा दोस्तों educational qualification की बात करें तो आप इसमें प्लस टू पास होने चाहिए और application fees की बात करें तो आपको application fees इसमें 140 रुपए देनी होगी जो की general category के लिए 140 रुपए रहेंगी और 35 रुपए आपकी जो है SCST, OBC और IRDP के लिए रहेंगी इसमें आपको अप्लाई करने के लिए online apply करना होगा और form बने के लिए आपको citizenportal.hppolice.government.in पर जाना होगा इसमें आपको application form पर apply करना होगा और police constable HP requirement 2021 में आपको click करन के बाद आपको अपना form fill up करना होगा उसके बाद जो भी detail होगी आपकी वो सब बरनी होगी उसमें और अपना scan photograph और signature उसमें अफ्लोड करने होगे उसके बाद आपको अपनी जो फीस होगी वो पे करनी पड़ेगी उसके बाद आप उसका print out लेकर आप उसमें apply कर सकते हैं दोस्तों अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो like करें वीडियो को और channel को subscribe करें ताकि नई वीडियो की notification आपको सबसे पहले मिल सकें धन्यवाद